आज के ग्लास में हम एक नया प्रोविजन डिसक्रेश करेंगे रिड़ रूल लंबर 86B और ये प्रोविजन इंट्रोड्यूस्ट रूवा विड़ इफैक्ट फॉर्स जैन चे रूल लंबर 86B जो इंट्रोड्यूस्ट किया गया इसका इंटेंशन ये था कि ये जो भी रूल लंबर 86B अब ये रेस्टेक्ट करेगा कि जितना भी आईटीसी का बैलेंस है जितना भी आपका आईटीसी का बैलेंस है अब आप पूरा आईटीसी का बैलेंस यूज नहीं कर सकते कुछ मिनिमम परस्टेज आपको केस में देना पड़ेगा इलेक्ट्रोनिक केस लेजर से पेक करना पड़ेगा पहला पॉइंट या कि दिमाग में याता है कि रूल नंबर 86B क्यों बनाया गया उसका सिंपल जो परपस था वो ये था कि फेक इन्वोईस के अदार पे और ये रूल नंबर 86B इसी परपस के लिए बनाया गया है कि जो रेजिटर परसान है जो रेसिपेंट है जो आईटी सिल लेगा वो आईटी सिल लेगा लेकिन यूटिलाइज पूरा नहीं कर सकता तो यदि किसी मंत में आपको टेक्स पे करना है तो जितना भी आपका टेक अब आई टी सी कि आधार पे नहीं पे गर सकते हैं 99% अब आई टी सी उद्लाइज करो एक परसेंट 99 रथ से डिटी सी आउटीलाइज कर सकते हैं जो बं परसेंट वो आपको क्या करना पढ़ेगा वो आई टी सी से लिए दे सटै वो आपको electronic case laser के 2 पे करना पड़ेगा electronic credit laser आप use नहीं कर सकते लेकिन ये rule number 86 किन किन के उपर applicable होता है किन किन के उपर applicable नहीं होता है ये सब हमें detail पे देखना पड़ेगा एक बार generally हमीं बोल सकते हैं कि जो restriction जो impose की गई है ITC के utilize करने पर कि आप पूरा ITC use नहीं कर सकते 99% ITC utilize कर पाऊंगे GHT pay करने के लिए 1% आपको नहीं use कर पाऊंगे अभी किसका 1% है कैसे 1% है ये समय example से आपको लूँगा जैसे जैसे आएगा वैसे वैसे तो अभी आप provision देखते हैं ये provision किसके लिए बना हुआ है क्योंकि मैं बहुत सारी बाते करनी है कि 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 आपर applicable होगा और कि कि आपर applicable नहीं होगा तो पहला point ये जो concept जैसे Mr. B Mr. B is a person उन्होंने Mr. A से क्या किया inverse applies लिए Mr. B ने Mr. A से inverse applies लिए inverse applies लिए इन्वर सप्राइज पर JST लग गया तो Mr. B क्या हुआ recipient है और हम ये presumed करते हैं कि वो registered person है as well as section 16 और 17 का जो भी condition है वो आप fulfill करोंगे तब ही आपको क्या होगा ITC मिलेगा otherwise आप ITC नहीं ले पाऊंगे तो ये Mr. B section 16 और 17 का सारा condition लेता है तो ये GST पेर है उसका ITC इसको मिल जाएगा electronic credit ledger के अंदर ये जो भी ITC that will be credited now ये Mr. B क्या करता है अपनी आउटवर्स अप्लाइज करता है ये जो भी आउटवर्स अप्लाइज करता है उसके उपर इसका GST पेर होगा और जितना भी इसका GST पेर होगा क्या ये पूरा का पूरा GST पेर अपने ITC से यूज कर सकता है या नहीं लेकिन ये rule number 86B का जो restriction है ये rule number 86B का जो restriction है ये Mr. B के उपर Mr. B के उपर तभी applicable होगा ये दि Mr. B का value of taxable supplies क्या बेटा? value of taxable supplies और जैसे मैंने taxable supplies बोला तो अपने आप समझ में आगया होगा सर exam supplies इंक्लूड होगा नहीं तो यहां पर clearly भी दिया हुआ है कि exam supply के अलावा और zero data supply के अलावा कोई बताएगा zero data supply के अंदर कौन से दो supplies आती है जो भी आपने export किया good services और बहुत का और जो भी आपने developer या एस देजर unit को जो आपने supplies किये वह वाली सप्लाइज दें उन्हें हम बोलते ही zero data supplies यह कब देखनी है इने मन्त generally हम लोगों की आदत है जब हम criteria देखने है कि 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 के ओपर applicable होगा तो मारी आदत पढ़ी हुई है माइन में set financial year कर देखेंगे presenting financial year कर देखेंगे यहां पर clear बोल दिया है मैं वापस से repeat कर देता हूँ प्रेजिटिन financial year पूरे financial year की बात नहीं करनी है जिस दिस मन्त में आपको tax pay करना है तो यह checking जो होगी वो every month होगा तो 1st gen 2021 से ही provision applicable होगया अब 1st gen 2021 onwards अब every month आप tax pay करोंगे तो every month आपको देखना पड़ेगा कि इस month में आपने कितना taxable supplies किया जिसमें exam supply का value include नहीं करना और जो भी आपने goods और services का export किया है और Sajr developer हो है, Sajr Unicor से supplies किये उनके अलावा जितनी भी taxable supplies है उस month में जिस month का आप tax pay करने जा रहे हो उस month का taxable supplies का amount कितना होना चाहिए more than rupees 50 lakh rupees और यही 50 lakh rupees से ज्यादा का यही आपने month में यही taxable supplies की है तो देन यह rule number 86B का restriction आपके उपर applicable हो तबस में आगिया one applicability इसके अलावा हम five points और पर हेंगे कि यह provision किन किन के उपर applicable नहीं होता वो additional लेकिन domain condition है वो आपको समझना पड़ेगा कि rule number 86B का जो restriction है वो क्या आए मैं भी बताने वाला हूँ with example बताऊंगा rule number 86B का जो restriction है ITC की utilize करने की regarding यह यह person के ओपर तभी applicable होगा जब उसका taxable supplies in a month in a month का मतलब हुआ कि this is to be checked every month फैक के लिए जून का surprise देखा जाएगा जुलाइ जुलाइ के लिए युलाइ का surprise देखा जाएगा अगर्ज के लिए अगर्ज की अगर्ज का surprise देख जाएगा तो every month के अंदर जिस month का आप tax पे कर रहे हूँ जो भी आपका tax period है उस month का taxable supplies का amount कितना होना चाहिए यही 50 lakh rupees से ज्यादा है तो देन यह जितना भी आपके पाज अब तक ITC का जो balance पर आए जितना ITC credited in the electronic credit laser है cannot use the ITC in access of 99% of the tax liability we take a example for example there is a Mr. B जो रिजितर परसन है जिजने इन्वर्स अप्लाई इस पर GST पर है तो बहुत सारी इन्वर्स अप्लाई इस लियोगी जिजका ITC electronic credit laser के अंदर है तो Mr. B November 2021 value of taxable supply जिजमें एक्सप्लाई का value इंक्लूड नहीं किया यह इंक्लूड है तो एक्स्क्लूड कर देना और जो भी घुर्स और सर्विसेज़ को आपने export किया उसको भी एक्सप्लाई करना है और सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करना है आपको कुछ जयान देना ही नहीं जितना भी ITC बनता है पूरा यूज कर लो टेक्स पे करने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है आप पूरा का पूरा टेक्स आप ITC से पे कर सकते हैं लेकिन जैसे ही आपका टेक्सप्लाई सप्लाई ने मन्त यहीं 50 लाक रुपीज से ज्यादा हो गया आप पूर एक्जाम्पल रुपीज 80 लाक्स एन जी एस्टी पेएबल यहीं 50 लोगा फाइप पर्सेंट ट्वेल पर्सेंट एक्टिन पर्सेंट मैंने यहां पर एजूम्ड किया ट्वेल पर्सेंट का जी एस्टी अप्ली किवले ओंदा आउट्वर्स अप्लाईज एन जो ITC काहां बोलता ITC हमारा प्रेडिटेट इन इलेक्ट्रोनिक एक्ट्रोनिक एक्ट्रोनिक अग्रेटि यही तो मैं कैसे टैक्स पे करूंगा हो समझना पर हीगा एस्पर रूल नंबर 86 भी मैं आगे बताउंगा कितना मौंट है आपकी टेक्स लाइबरीटी कितनी बनती है टेक्स लाइबरीटी ऑफ नॉवंबर 2021 को बिताएगा कितना टेक्स बना 960,000 सो 80,000 का 12% डेटी रुपीज 960,000 रुपीज का आपका टेक्स बना और पॉर एक्जम्पल जो ITC का जो बैलेंस है इलेक्ट्रोनी क्रेडि लिजन में बोल रहा है नॉवंबर मन्त में अब तक हमारे पास देटीज रुपीज मानलो 10 लाक रुपीज का ITC बैलेंस है तो मैं पूरा का पूरा टेक्स ITC से पे कर सकता हूँ, I am right or not? वैसे पे कर सकता हूँ, वैसे पे कर सकता हूँ यहीरी रूल 886 भी नहीं आया होता तो लेकिन रूल 886 भी आने के बाद अब जितने भी रेजिटर परसन उनको ध्यान देना पड़ेगा विद एफेक्ट प्रॉम 1st Gen 2021 क्या ध्यान देना पड़ेगा? भाया अब आप जितना भी आपका टैक्स बनता ही इरी ITAC का बेलेंस ज्यादा भी है तो आप ओल्ली 99% अब इलेक्ट्रोनी क्रेडिट लेजर से पे कर सकते हूँ मैक्जीमम और जो 1% है तो 960,000 का जो 1% है तो 960,000 का 1% कितना हुआ? 96,000 तो 9600 रुपीज यही आएगा बिटा? 9600 रुपीज का जो आपका टैक्स बनता है ये टैक्स आपको क्या करना पड़ेगा? इलेक्ट्रोनीक ये इलेक्ट्रोनीक केज लेजर से पे करना पड़ेगा मैं चाता तो 960,000 रुपीज पूरा का पूरा टैक्स आइटी से यूटिलाइज करने था लेकिन पूरा पूरा टैक्स आप आइटी से नहीं पे कर सकते जितना भी आपका टैक्स बनता है उसका कितना परसंट? 1 परसंट जितना भी आपका टैक्स बनता है मन्त में उसका कितना परसंट? 1% यह 1% आपको क्या करना पड़ेगा यह आपको electronic case laser से pay करना पड़ेगा government यह केती है ओ सकता है कि आपके fake invoices हो या कोई भी reason हो तो इसका मतलब यह हुआ कि अम not genuine person को रोकना चारेते जो genuine persons पर भी impact पड़ेगा तो अब यह provision बहुत important होगी है लेकिन यह provision की apply करने के लिए जो important condition हो आपको ध्यान अखनी पड़ेगी वह condition है कि आपको monthly check करना पड़ेगा और जिस जिस मन्त आपको tax pay करना है तो उस मन्त का आपको taxable supply का value देखना पड़ेगा यह आपका taxable supply का value 50 lakh से ज्यादा है tax का amount कितना भी हो इंपोर्टन नहीं इंपोर्टन कहा है बटा value तो value of taxable supply ने month यह 50 lakh से ज्यादा है तो आपको यह check करना पड़ेगा कि जितना भी आपका tax बन रहा है तो पूरा का पूरा tax ITC में balance होने के बाद भी आप use नहीं कर सकते उस tax का कितना परसेंट 99 99 99 परसेंट आप utilize कर सकते हो कितना परसेंट 1 परसेंट 1 परसेंट कैसे पे करना पड़ेगा electronic cash लेजर से पे करना mandatory a compulsory है और अमने तो यह provision already पढ लिया और भी आगे provisions आएंगे कि यह आप rule 86B के provisions यह contract नहीं करते हैं तो हमने आपको registration दिया था ना तो registration cancel भी कर सकते हैं लेकिन वह यह नहीं दिया हुआ है तो उसके contribution पर क्या-क्या impact परेगा respective respective provisions में आएगा यहां तो rule number 86B में आपको यह दिया हुआ है कि क्या requirement यह provision की तो एक बाल हम language पढ़ते कि rule number 86B में क्या दिया हुआ है इसकी first line आप रीड करो notwithstanding anything contained in these rules वरस ती जिएस्टी रूल में जो भी provisions दे आए सब बाहर में जाए जो हम के रहे हैं वो ध्यान से सुनो मतलब यह overriding effect है irrespective of any of the provisions of the rules तो यह rules के provisions को contravene करता है act के provision को contravene नहीं कर रहा तो rules में कौन से rules इस एस्टी के जो भी रूल से उनको provision को contravene करता है और राइट करके क्या बोलता है जो हम बोल रहे है वो आपको अप्लाइट करना है या the register person shall not use the amount available in the electronic credit laser electronic credit laser बोलने का मतलब क्या हुआ ITC का balance तो जितना भी ITC आपका electronic credit laser में बोलता है आप पूरा ITC use नहीं कर सकती to discharge ज्राइड लाइबिलिटी ट्वर्द वर्य ओर्पू ट्रवाटेंजेस अए इस loss of 99 परसेंλα 99 परसेंल किसका लीनाए तो आयोट्वीटेक्स टैसलायबिटी का नैंटीगकंत्यूपर संत्थतlor 안-it उसका बसके क्यों किनिमें मतलब 90 Сп 分 स्क्राइड का 555 क्यों क्यों पढ़ेगा लेकिन यह वाला जो प्रोवीजन है यह तभी अप्रिकेबल होगा वेयर दी वैली ऑफ टैक्सिबल सप्लाइ किन सप्लाइज को अटागी एक्जम सप्लाइज के अलावा एंसे किन जी रोटे सप्लाइज के अलावा इने मन्त और देन रूपीज 50 लैक्स तो देन रोल नमबर 86 B का रिस्ट्रेक्शन अप्लाइज होगा इसे को यहां तब कोई कंफ्यूजन है सर इससे फेक इन्वाइस कैसे हों इंगर प्रिम इससे ऐसे चेक होगी कि अब कोई बंदा बिल्कुल भी आपका टैक्स नहीं पेक करना चाहता तो बिना मतलब के फर्जी इससे रियल लाइफ में लोग अब तक क्या किया करते थे मतलब गौर्वर्मन को सब पता है और अच्छे जिदी को लगता है की गौर्वर्मन को पता नहीं गौर्वर्मन को पता और प्रेक्टिकल यह मैंने देखा भी वैसे बहुत सारे प्रविजन अल्यरी बने हुए यहां पर यह दिया हुआ है कि इस ट्राइफ की वर्के रियल लाइफ नहीं ओती है तो गौवर्मेंन नहीं बोला कि आप विल्कुल भी अपनी जेप से केस नहीं पेख करना चाहते हैं, वन पर्सन तो लेंगे अब आपका, अब आप चाहे इन्वोईस ज्यादा दिखा दो, और इसमें प्रॉब्लम है, अब जैनुल लोग भी होंगे, गौवर्मेंन का इंटे सब्सक्राइब करना चाहिए, जो बिल्कुल भी टेक्स, अपनी जेप से पे करना ही नहीं चाहते हैं, गौवर्मेंन बोलते हैं, कुछ तो निकालो यार तो, और अब जैनुईन बोलेंगे, अमें उकसान हो रहा है, तो बोलते हैं, आप आपका पढ़ा है ना, उस पर आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, और बाकी कुछ एग्जेम्शन हम आगे भी देंगे, यह एंसर करते हुए कि आप जैनुईन लगे, आप रियल में बड़े प्लेयर्स हो, कुछ ऐसे पॉइंट्स आएंगे, उनमें हम बात कर देंगे, लेक एक बार गॉर्मेंट का इंटेंशन था कि एक ऐसा प्रॉविजन मना जिया जाए जित से की, at least every month, जो बड़े प्लेयर्स है, कुछ टैक्स का अमाउंट, वो केस में भी पे करे, इसको एंसर करने के लिए, रूल अंबर 86 भी एंट्रोड्यूस किया गया, समझ में आगी बा और एक्जांपल, नौमबर में आपका, मतला, टैक्सिवल सप्लाइज का वैल्यू साथ 80 लाक हो गया, तो वो सकता है कि दिसंबर में आपका 30 लाक, तो दिसंबर में प्रोविजन अप्लाइ नहीं होगा, तो यह तो monthly basis पे आपको चेक करना पड़ेगा, यह बात बिलकुल क 10% ITC का बैलेंस ओने के वाबजूद भी आपको electronic case laser सही पे करना पड़ेगा, electronic credit laser आप यूज नहीं कर सकता है, यह पूरा प्रोविजन तभी समझे में आएगा, जब हमें यह भी समझे में आजाए कि क्या-क्या exemption है, मतला, एक्जम्शन मतलब rule number 86B की restriction किन किन के ओपर applicable नही होती है, यह parts point और complete होंगे तो आपको अच्छे नहीं समझ में आए, कि aware of the restriction, कौन से restriction rule 86B, तो rule 86B की तो restriction है, वो applicable नहीं होगी, means you can say exemption is given, किन को यदि वो ही person जिसकी आप बात कर रहे हो, लेकिन यदि वो person company के पर्म में होतो, यदि वो person partner से पर्म के पर्म में होतो, यदि व person sole proprietor से firm के form में होतो, तो अम उस person की तो बात करेंगे, उस person के अंदर जा के भी देखेंगे, मतला वो person जो company है, company तो उसका management director भी होगा, HOF ए तो उसका करता भी होगा, तो या तो वो person, या उसका provider, यदि sole proprietor से firm है, उसका sole proprietor मालिक, यदि हो ए तो करता, यदि company है तो managing director, औ ने प्रशम है तो बार्टे इन मैं से कोई भी पर्सन पाइड और थाल्टम पाइज ही रूपीज ऑंपनी इन में से कोई भी पर्सन पाइड पाइड एंगेर प्रसन पार्सन से कने लोग बिनिस्वें मेरे on company के बात कर नूं तो company के case में उसके डार आ गया ये पार्टनर्स दिपाए हो से बात कर रहे हो ये ये जो परसा segunda आइस करम में जो करता है वो ये उन्होंने एक लाख रुपे का income नहीं एक लाग का tax 1 lakh rupees ka tax आपने pay किया 1 lakh rupees 1 lakh rupees से ज्यादा का तो ही एक लग से ज्यादा का इरी आपने income tax इनी पे किया है खर कब पे किया है in each of the last two financial years for which the time limit to file the return of income under section 139 subsection 1 of the act as x file वात उनन financial year की बात की जा रही है जिन financial year की regarding इस वाड़ी आइट यार फाइल करने की जो भी टाइल लिमिट एक संट 139 संट वन में धी हुई है वो कंप्रीट ओ गई है मतलब 139 वन के अंदर जो डू डेट और रिटन दिया हुआ है वो डू डेट और रिटन आ गया है बतना रिटन फाइल करने की लाट्स देट चले तू फाइनेंसल यह और लाट्स का भी एन ही नहीं है इच मतलब लास्ट फाइनेंसल यह के लाट्स के लाट्स में दोनों की दोनों फाइनेंसल यह तो लास्ट फाइनेंसल यह में आपका इंकम टैक्स एक लाग से ज्यादा का पे किया हो और यह इंकम टैक्स आपने एक ल रहे हो इसका मतलब आप जैनुइन इन पार्टी होंगे तो इन्हों ने रूल नमबर 886B का जो रेस्ट्रिक्सन है कुछ लोगों से अठादिया जहां में लगता है कि आप से एक दिखाने के लिए रिकोर्ड में दिखाने के लिए इस तरह का फर्जी बिद्नेस नहीं करते हैं आप रियल में बिद्नेस कर रहे हैं ऐसा नहीं कि आउपर सप्लाइज भी किसी को देने के लिए करते हैं आप फर्जी बिद्नेस होना चाहिए दिखना चाहिए कि आप बिद्न पर नहीं होगा इसका मतलब आप पूरा पूरा टेक्स पूरा पूरा टैक्स लाइडरी आप ITC यूटिलाइज कर सकते हो आपको एलेक्ट्रोनी के लेजर में वन परसंट पे करने की भी रिक्वार्मेंट नहीं होगा अम एक बार पूरी नमबर एक लेंग्विज्ट कर लेते क्या दिया हुआ है दा सेर परसन वो परसन या उसका फ़ाइटर या करता या MD या any of his two partners all-time directors, members of managing committee या BOT have paid more than rupees 1 lakh as income tax in each of the last two financial years for which the time limit to file the return of income under section 139.1 has been expired एला point clear हो गया दूसा point B point और C point जब refund वाला chapter आएगा तब आपको और अच्छी तरह समझ में आएगा refund वाला chapter के एंड़ point number B और point number C point number B क्या कहता है refund आपने लिया होगा own account of unutilized ITC generally generally जब refund वाला chapter पढ़ेंगे तो उसमें दिया हुआ है कि ITC का refund नहीं मिलता unutilized ITC का refund नहीं मिलता लेकिन मिलता है only in the specified ground जो section 54 के अंडर दिये हुए जब section 54 refund परेंगे तब आपको detail में समझ में आएगा तो section 54 subsection 3 परेंगे दिया हुआ है कि जितना ITC आपका यूटिलाइज नहीं हो पाया उसका आपको refund मिल पायेगा यही section 54 subsection 3 के फर्स्ट प्रविजो का close number 1 close 1 क्या खेता है close 1 यह खेता है कि ITC का जो refund है जो use नहीं हो पाया उसका refund मिल सकता है यदि वो जीरो रेटे सप्लाइज की वज़े से हो मतलब बतलब यह यह भी भई आए इनों ने अपनी आउटवर्ड जो सप्लाइज है उनको क्या कर दिया एकस्पोर्ड और एकस्पोर्ड पर आपने टेक्स नहीं पे किया बिद दूज आपकी इनवर्स अप्लाइज है को या ओन्स अपने पढ़ी किया हो गा उसका आति किसी तो मिलेगा तर यह का दिया हुआ यह तो आमने पड़ी लिया ना बैटा जीरो रिटेर सप्लाइज के लिए जो भी इन्वर्स अप्लाइज यूज की जाती है उसका इटेसी इस नहीं आपको अपनी आउर्ट इस पर टेक्स नहीं नहीं देना लेकिन आईटीसी तो मिलता है तो यह आइटेसी यूज नहीं हो पाएगा तो रिपां वाले चैप्टर में आपको डिटेल में बताऊंगा फिर भी मैंने आपको एक इंट दे दिया कि यह जो आईटीसी 54 subsection 3 और यदि बी ने ऐसा जो रिपन्ट लिया है ITC का ITC का on the ground of 088 supplies तो 088 supplies की वरे से जो ITC utilize नहीं हो पाया उसका रिपन्ट लिया है कितने amount का 1 lakh रुपीज से ज्यादा का और ये monthly basis पे आपको check नहीं करना पड़ेगा ये आपको check करना पड़ेगा इसका मतलब मुझे ये जो देखना है ये देखना है financial year 2020 2021 चेश्च करना पड़ेगा कि ये आपका refund का amount जो आपने claim कर लिया जो आपने receive कर लिया जो जो refund आपको मिला किसके ground पर 088 supplies की वजह से हाट हैं बाकी 08o सप्लाइस में दो OCன27 अब इस बारे में बात नहीं करें क्योंकि हम बात करें इटाएसरी के बारे में तो हम पतोछ हम ज्यादा ITC के बारे में करेंगे जिड़ू एटे सभ 1 के वारे में 08 suppress को रीफं डिफंट वाले कितना मिलेगा किस तरीके से मिलेगा वो पूरा कैल्कुलेशन हम देखेंगे अलोंग विद रूल्स लेकिन फिलाल रूल नंबर 86 भी आईटी से के लिए आपको यह याद रतना पड़ेगा कि यहीं प्रेशनिंग फाइनेंसल यह के अंदर 2021 में यहीं आपने रिफंड जीरो एटे सप्लाइज की वज़े से क्योंकि जीरो एटे सप्लाइज पर आपने टैक्स पे नहीं किया से मंत की बढ़ है आपको क्या मिल जाएगा bri तो एसा आपने रिफंड क्लेंड किया ओगा कुनसे की मन्त की बात नहीं हो रहे यह प्योंचा की बात हुआ व'RE की कर आपने रिफन लिए थे तो इस मंत में इस मंत में आप अपनी टेक्स लाइविटी पूरा का पूरा इटेसे के तुर यूडिलाइस कर सकते हो वन परसंट भी आपको इलेक्ट्रोनी केस लेजर से पे करने की जर्वत नहीं अब किसी को कोई डाउट है जितना इटी से का पार्ट है उसके रिगार्ड इन तो पूछ सकता है पूई नमर बी के रिखाड़े कोई डाउट है किसी को तो यहां पर पूरा मंत पूर देखेंगे वो तो प्रीसिडिंग चानेशली देख रहे ना तो इस इस पूरे फानेशली यह पूरा यूज कर सकते हैं न यह थोड़ी मंत भाइस चलिंगे नॉम्बर 2021 में अब जितना भी आपका टैक्स बन रहा है जितना भी टैक्स बन रहा है तो पूरा का पूरा टैक्स आप आई टीसी को यूज कर सकते हैं है मोना क्या राउटेस। सर मैं ऐसा बोल रही हो कि प्रिसीडिंग लिए में अगर हमें रिफंड और लेका लिया है तो जो पूरे में हम पूरा इटीसी यूज कर सकते हैं ना इस यहां तो परबन देखेंगे नहिं नहिं नहीं यह मंतली पर नहीं यह तो पर इस यह तो पूर याइस से दरीप्जोन एक नसे यह तो सावंत और परनेशल तो मतलब यह कि आप फाईनेंसल यार 2021 ओर 2022 केलिए आप क्या होगिए 60 तो पूरे फाइनेशल यह मतला अप्रेल 21 से लेखे मार्च 2022 तक आपको वन पर्सेन भी पे करने की जरुवत नहीं है यदि आप किसी मन्त आपका टैक्सिबल सप्लाइज का वैल्यू यह पचास लाक से ज्यादा हो भी तो कोई बात करें पूरे फाइनेशल यह की बात करता है कि इंप्लाइड होता है कोई और कन्फिजन है एक बार एक पॉइंट में बता दो कोई नंबर एक तुबर सेंपल साही है यह आपर यह बात कर रहा है कि जो परसाने खुद मतलब यह कंपनी है या पार्टनर से परमें या इंडिवीज्वल पर्वाइटर से परमें तो वो और उनके रिगार्डिंग जो भी मालिक वालिक होते ना में में जो टॉप परसंसे वो उन्होंने यह प्रिज्वी फाइनेंसल यह के अंदर बता ऐसे लाट्स टूप इनकम टेक्स अमाउंट एक लाग से जादा पे किये हैं तो उनको अगें अभी वाले फाइनेंसल यह मे यह लफ्राज वाए वन परसंट का वो उनके उपर अप्लिकिवल नहीं होगा तो से मैं डाउट ही है कि अगर कंपनी का कोई केस है तो इसमें जो इनको पे करना है इनकम टेक्स कंपनी भी कंपनी भी जा सेट परसंट भी लिखा हुआ है और या तो कंपनी ने एक लाग से ज़्याओ कंपनी के किसी मैंचिंग डायंग लग से ज़्यादा का टेक्स पन डिया और कोई भी और है एंड आए सानीश उंथरा कंपनी हो भी II कंपनी कुद्ध आप कंपनी की बात कर तो company के लिए इनकना गर जाये तक बनाओ लेकिन एमटी का टेस्ट डेल का बनाओ वह आपको बैनेफिट मिल जाएगा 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 सेयर परसन और दी मैनेजिंग डारेक्टर और एन ऑफिस पार्टनर्स या और टाइम डारेक्टर्स के लिए दिया है तब के वीचे में क्या रहा है बिटा और इन मे जैसे अना अगर वो डारेक्टर है उसका हो रहा है लेकिन उसकी कंपनी का नहीं हो रहा तो वो रेस्ट्रिक्शन कंपनी पर लगेगे सब्सक्राइब नहीं करने को एक डारेक्टर तो ऐसा ही बिद्निस नहीं करने मतलब मतलब यह कि मैंने अभी यही वाली बात बोली थी कि for example यह जो बिन्निस करती है वो A-B Limited करती है तो मानलो कि A-B Limited का तो टैक्स बन रहा है 70,000 का और 80,000 का लेकिन यह उस कंपनी में जो डारेक्टर है आल टाइम डारेक्टर यह मैंने डारेक्टर एनोने इंकम टैक्स लास्पी पाइनरेशल यह मानलो टू यह उंकके डेल-डेल आखे प्लिप वी करते हैं तो जिसका गया बैक्रांड हैं तो यह कंपनी हमें फेक नजल नहीं आती है यह ऐता पॉइंट है मतलब जिस परसन की आप टैक्स निकाल लिए हम से उसी परसन पर नजल नहीं रख रहे हैं वह इंट भी नोटेज बिटा यस्ति आप पार्ट्नर से परम की टैक्स लावर्डिटी की बात करें तो कंपनी एता की अधरी च्बै की यहिरी से टैक्स जादा हो तो बीए एक्जैम ça आ यह हमारा पॉइंट नमबर ए तो यह था हमारा पॉइंट नमबर ए यह हमारा पॉइंट नमबर ए यह हमारा पॉइंट नमबर बी पॉइंट नमबर सी और मैंने पहले बोल दिया कि पॉइंट नमबर बी और पॉइंट नमबर सी दोनों ही रिपंड में आएगा किलियर अप मैं त्वासा इंट तो रहा हूं लेकिन डिटिल्ड में आपें कवर नहीं करेंगे वो पूरा का पूरा आपका सेक्शन 54 त्रीकेंड क्लियर होगा यदि वी का जो आउट्वर्स अप्लाइज पर इनी टैक्स बनता है क्योंकि उस पर टैक्सरेट क्या है और एक्जमपल 5 परस और आपकी आउट्वर्स अप्लाइज है मोटल है तो वह सकता है कि एक्षिक बासिक पर टैक्समा सक ले और प्लाइस राखताऊ और प्लास्तिक की बोल्तली जो रो मायल चाहिए उस्में 18 पर कशख लगता है तो बी ने जो इन्वर्स अप्लाइज लिए उन पर जो भी JST पेड़ किया उस पर टब टैक्सरेट ज्यादा है और आउट्वर्स अप्लाइज पर टैक्सरेट कम है तो इस पर बोलते हैं इनवर्टेड क्या बोलते हैं इसे पन inverted duty structure तो यदि inverted duty structure की वज़े इस पे यह जो ITC का amount है यह ITC यदि utilized नहीं हो पाता और यदि ITC utilized नहीं हो पाता तो क्या मिलेगा बेटा refund मिलेगा कितना मिलेगा कैसे मिलेगा और क्या condition है refund वाले चेप्टर में समझे मां जाएगा सेक्शन 54 सब्सेक्शन 3 तो सेक्शन 54 सब्सेक्शन 3 में यह दिया हुआ है कि जीरो रेटे सप्लाइज की वज़े से यह इन वर्टेड ड्यूटी इस्ट्रक्शर की वज़ें से यह किसे स्टुडेन को तुरह कम समझ में आया हो ऐसा लगा हो रिपंट वाला टॉपिक तो रिपंट वाले वीडियो में आपको अच्छी तरह किलियर हो जाएगा यह पर हमारा जो फोकस है हो आई टी सिपर तो यदी यदी आपका जो रिपंट बन रहा है यदी जीरो एक सप्लाइज की वज़े आप यूटिलाइज नहीं कर पाए हो या आप यूटिलाइज नहीं कर पाए हो on account of inverted duty structure और जो refund आपको मिला हो कितने का मिला हो more than rupees 1 lakh in the preceding financial year तो preceding financial year में 1,00,000 से ज्यादा का एरि आप refund claim करते हो point number C और point number D में तो then rule 86B का restriction आपके उपर apply नहीं होगा इसका मतलब 1% वाला भी आपके उपर apply नहीं होगा इसका मतलब पूरा का पूरा tax ITC के तो रूटिलाइज कर सकते हो यहीं ITC का balance ओटो समझे में आगी बाद मेंटा now we come to the point number D की rule number 86B का restriction इस पर भी applicable नहीं होगा जो आपको every month check करना पड़ेगा थर क्या checking करनी पड़ेगी the registered person as they charged is the liability towards the output tax through the electronic case laser which is in excess of the 1% of the total output tax liability applied cumulatively up to the said month in the current financial year तो मैंने एग्जांपल पहले लिया था उसी कमें हम अपन कंटिन्यू करते हैं की हम बात कर रहे थे November 2021 क्या सप्लाय था वैली और टेक्सेबल सप्लाइस का जो अमाउंट था that was the 80 lakh रुपीज तो नॉम्बर की तो टेक्सेबल सप्लाइस है वो 80 lakh रुपीज है यहां पर यह दिया हुआ है की तोटल आउट्पूट टेक्स लाइबरिटी ओमाउंट अपलाइड कुम्मिलेटिबली अब तक का आपको देखना है अब तूरा फैनेिसर यर पर विल भी 20 22 है तो नॉबबर तक की जो भी आपकी टोटल- आउट पूट टेक्स लाइबरिटी है तो यह पर जो नॉबर की टेक्स लाइबर टी है तो या felt नॉमबर की जो टेक्स लाइबरिटी होते 80 लक्सा 12 पर्सन आएगा अप्रेघ्र अपर मैं जून जुलाई अगर सप्टेंबर- अक्टूमर नौमबर मैं जोबी आपका टैक्सवेल सपीजिंट का जो वैलियू है वो टैक्सिंट सपलाईzos का जो वैलियू हुँ वापन मान लेते हैं, that is a 2 करोर रूपीज टो 2 करोर का आपका Output Tax Liability आएगा, there is a 12%, कितना आएगा पिटा ये? 24 lakh 됐 24 lakh रूपीज कही आएगा न्वाटा 24 lakh रूपीज का वनओढ Output Tax Liability है up to the share, मतला वनवान 100 nौवंबर मनतक का जितना भी टोटल आउपूट टैक्स लाइजर से आपने अब तक कितना जी एच्टी टैक्स पे कर दिया है पर एक्जामपल आपने टैक्स पे कर दिया है फॉर एक्जामपल फोर्टी ताउजन रुपीज पहला केस तो अब तक नॉउबर टुटी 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 एमें फोर्टी ताउजन गभ टैक्स पे किया मैंने assumed किया point number A में 40,000 का tax pay किया तो यदि ये 40,000 का जो आपने tax pay किया if it is more than या in excess of if it is more than the 24,000,000 का जो भी अपना amount आएगा तर कितना percent? that is a 1% 1% of output tax liability total so 24,000 का tax बनता है और आपने अब तक अलड़ी electronic case laser से cumulatively applied करके total करके electronic case laser से up to this month नौवंबर तक तो आपने taxes पे कर दिया वो 40,000 का पे कर दिया ये आपने जो tax electronic case laser से पे किया that is more than the 1% of total output tax liability than rule number 86B rule number 86B का जो restriction है कि 1% आपको case में पे करना परेगा वो restriction इस मन्त में नौवंबर 2021 के अंदर applicable नहीं होगी तो इसका मतलब ये restriction आपको every month check करना परेगा ये आपके उपर rule number 86B apply होता है on the basis of taxable supplies का value is more than 50 lakh rupees आपने starting में बात की थी जिनको अभी भी थोड़ा doubt है tension ना लो बेटा हम एक और example ले थे कि येदी electronic case laser के true अब तक आपने cumulatively जो tax pay कर दिया ये वो 16,000 रुपे का amount है तो ये आपने electronic case laser से tax pay किया वो 16,000 है और 1% output tax liability 24,000 है तो इसका मतलब आपने अब तक electronic case laser से जो taxes pay कि 1% से कम है तो इसका मतलब क्या होगा ये पोई नमबर भी ये एप्लिकेबल हुआ तो rule number 86B का restriction applicable होगा तो point number B में तो rule number 86B का restriction applicable होगा लेकिन point number A में point number A में आपका rule number 86B का restriction applicable नहीं होगा मैं एक बार वापस से read कर देता हूँ कि हमने ऐसे कैसे interpret किया point number D the registered person Mr. B की बात हो रही है Mr. B जो हमने example यहां पे लिया है as charged is liability towards output tax तो output tax से जो liability आप रिचार्ज कर सकते हो उसको पे करने की दो तरीके electronic credit laser से भी आप पे कर सकते हो electronic case laser से भी आप पे कर सकते हो तो जितना आपने output tax कैसे पे किया है electronic case laser थे कितना is in excess of 1% of total output tax liability और यह आपको अप्लाइट करना है accumulatively मतलब total up to the said month जो हमारा example ता मन्त वाला वो November 2021 तक का पूरा total आपको देखना पड़ेगा total output tax liability और आपका जो electronic case laser से जतना आपने tax pay किया और up to this month in a current financial year जो आपने electronic case laser से जतना जेचली पे किया यदि वो 1% of output tax liability से ज्यादा है तो इस मन्त में इस मन्त में 1% वाला restriction आपके ओपर apply नहीं होगा otherwise applicable होगा यह है हमारा point number D point number E क्या कहता है point number E A कहता है कि registered person यदि यह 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 हुए तो उनके ओपर भी rule number 86 B applicable नहीं होगा क्योंकि rule number 86 B हम क्यों लेके आएं हम इसले लेके आएं क्योंकि आप fake invoices के true कोई manipulations कर सकते हूँ और यदि यह Mr. B यह जो registered person है यह यह government ही हुई यह government का जहां पर involvement है हुआ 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 तो फिर हमें कोई doubt नहीं होगा तो यदि यह ITC लेने वाले जो persons है यदि वो person को ने government department है या public sector undertaking है या local authority है कोई भी statutory body है यदि उनके द्वारा यदि ITC लिया जा रहा है तो rule number 86B का restriction apply नहीं होगा इसका मतलब यदि उनके पर ITC का balance है तो पूरा ITC utilize कर सकते हैं अपनी output tax liability को पे करने के लिए तो कितने points होगे? 5 points होगे यदि इन 5 में से कोई भी point यदि अप्लेकिबल होता है तो rule number 86B का restriction apply नहीं होता इसके अलावा एक open point और देदिया गौर्मेंट ने वह क्या दिया? वह ये दिया कि यदि कमीशनर या कमीशनर के द्वारा यदि कोई authorized person को यदि आप अप्लिकेशन देते हो और यदि उनको लगता है कि आप genuine हो तो यदि उन्हें सही लगता है यदि उनकी circumistance मेरी fit होता है यदि उनकी opinion में आता है किनके? कमीशनर के तो ये पूरा कमीशनर के distance पावर पे देदिया है कि कमीशनर या कमीशनर के दारा जो भी authorized officers है यदि प्रापर officer को deems fit लगता है कि restriction remove करनी चाहिए तो वो restriction आपके ओपर exempt कर सकते हैं लेकिन यहाँ पे कोई person specified नहीं है पूरा का पूरा proper officer के ओपर डाल दिया है कि उनकी मर्जी हो तो किसी भी person को exempt कर सकते है as he may deems fit यदि ऐसे कोई circumstance applicable होता हो तो यह ता rule number 86 exam के points है December और November के जो exam से है उनके points है बोत इंपर्टन दे क्योंकि यह applicable होआ फिटेफरेक्पर फस्ट जन 2021 आपके बोड़े तो ओल आफ यह